Hello everyone, welcome to Lesson Academy. तो फ्रेंड्स, आई होप आप सभी लोग मस्त होंगे, स्वस्थ होंगे। और रही बात अब एग्ज़ाम की बात करेंगे हम लोग, क्योंकि आप सभी का एग्ज़ाम जो है पंद्रह फरवरी के बाद से स्टार्ट हो जाएगा UP BOARD वालों का। और जैसा कि आप सभी को पता है कि cbsE board वालों का एग्ज़ाम का डेट शीट रिलीज हो गया और आपका भी संभवतः उसके पाँच दिन छः दिन के बाद से आपका भी पेपर स्टार्ट हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, अगर आप अभी भी लेजीपन कर रहे होंगे, पढ़ाई में मन नहीं लग रहा होगा, तो अब सभी चीज़ें को आपको त्यागना पड़ेगा, क्योंकि यही आपके डेढ़ महीने का टाइम है जो आपके लाइफ में हमेशा वो मार्कशीट रिजल्ट बताएगा कि आपने कितना नंबर स्कोर किए थे। तो अगर आप चाहते हैं कि आपका नंबर board exam में 90 एबव आए, तो आप अपने चैनल Lesson Academy को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि हम जो आ, आपके सब्जेक्ट हैं हिंदी, इंग्लिश, मैथ्स, प्रत्येक सब्जेक्ट के क्वेश्चन प्रोवाइड होंगे जो आपके board exam के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। जैसे कि आप सभी को पता है कि हमारे चैनल Lesson Academy पे per day practice set provide होता है या मॉडल पेपर, मॉडल पेपर भी प्रोवाइड होगा। अभी तक का चैप्टर आपने नहीं देखे होंगे तो जाके प्लेलिस्ट में biology नाम का प्लेलिस्ट बना हुआ है class12, वहाँ से जाके देख लीजिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। आज के क्वेश्चन करेंगे जैव प्रौद्योगिकी यानी सिद्धांत एवं सिद्धांत एवं प्रक्रम होगा, ठीक, सिद्धांत एवं प्रक्रम यानी बायोटेक्नोलॉजी प्रिंसिपल्स एंड प्रोसेसेज। इसमें पहला क्वेश्चन है, जैव प्रौद्योगिकी के अंतर्गत सम्मिलित शाखा है, कौन सी शाखा? कोशिका विज्ञान, आणविक जैविकी, आनुवंशिकी या ये सभी। तो इसका करेक्ट ऑप्शन होगा option number D. Next question है, विज्ञान की किस शाखा के अंतर्गत जीवों के डीएनए में परिवर्तन किया जाता है? जैव प्रौद्योगिकी, कोशिका विभाजन विज्ञान, सूक्ष्म जैविकी या जैव रसायन। करेक्ट ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर ए, यानी बायोटेक्नोलॉजी के अंतर्गत विज्ञान की वो शाखा है जिसमें डीएनए में क्या किया जाता है, परिवर्तन किया जाता है। तो फ्रेंड्स, अगर आपने अगर ये चैप्टर अच्छे से पढ़े होंगे तो सारे क्वेश्चन सही कर लेंगे। आई होप आप सभी पढ़े होंगे, नहीं पढ़े होंगे तो इसके क्वेश्चन मैं प्रोवाइड करवाऊंगी, लॉन्ग शॉर्ट, वेरी शॉर्ट सारे क्वेश्चन प्रोवाइड होंगे। तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और जितने भी आपके फ्रेंड सर्कल हो वहाँ पे वीडियो का लिंक जरूर शेयर कीजिएगा। कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताया कीजिए कि आप सभी के कितने क्वेश्चन सही हुए। अब बिल्कुल भी समय नहीं है आपके, जो भी लेजीपन है उसको त्यागिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बायोटेक्नोलॉजी शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किस वैज्ञानिक ने किया था? स्मिथ तथा नेथन्स ने, कार्ल इराके ने, वर्ग ने या इनमें से कोई नहीं? करेक्ट ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर बी कार्ल इरके ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा एंजाइम डीएनए को विशेष जगह पर काटने के लिए जाना जाता है? पहला एक्सोन्यूक्लिएज, एंडोन्यूक्लिएज, पॉलीमरेज या ये सभी। Correct option option number B endonuclease. तो फ्रेंड्स अगर कहीं भी क्वेश्चन पूछे कि डीएनए को काटने के लिए किस एंजाइम का प्रयोग किया जाता है, एंडोन्यूक्लिएज। अगर किसी ऑप्शन में एंडोन्यूक्लिएज न देके प्रतिबंध एंजाइम दिया हो तो वो भी ऑप्शन क्या होगा, सही होगा। और जोड़ने के लिए लाइगेज एंजाइम का प्रयोग किया जाता है, लाइगेज एंजाइम का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रतिबंध अंतर्न्यूक्लिएज का उपयोग आनुवंशिकी इंजीनियरिंग में निम्नलिखित में से किस अणु को बनाने में किया? डीएनए के पुनर्योजन अणु, आरएनए के डीएनए तथा आरएनए के पुनर्योजन, इसको इंग्लिश में बोलते हैं रिकॉम्बिनेंट, रिकॉम्बिनेंट, रिकॉम्बिनेंट। तो इसका करेक्ट ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर ए डीएनए के पुनर्योजन अणु के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जीनी अभियांत्रिकी अभि अभियांत्रिकी की नींव किस एंजाइम की खोज से पड़ी? प्रतिबंध अंतर्न्यूक्लिएज, डीएनए लाइगेज, डीएनए गायरेज या DNA polymerase. Correct option option number A प्रतिबंधन अंतर्न्यूक्लिएज एंजाइम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रारूपी ए के प्रतिबंध एंडोन्यूक्लिएज एंजाइम विलोम पदों पर डीएनए अणु के दोनों सूत्रों को एक ही स्थान पर काटते हैं, दोनों को सपाट सिरों को क्या कहते हैं? कुंद छोर, सलांग छोर या दोनों ए और बी। तो इसका करेक्ट ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर ए कुंद छोर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जीन इंजीनियरिंग में जैविक कैंची का कार्य करने वाला एंजाइम, यानी जै कैंची का भी मतलब यही हुआ कि डीएनए को काटने के लिए किस एंजाइम का प्रयोग किया जाएगा। पहला है लाइगेज, दूसरा है न्यूक्लियस, तीसरा है पॉलीमरेज, चौथा है restriction endonuclease enzyme. Correct option option number D. Next question है, निम्न में से कौन सा कथन रिस्ट्रिक्शन एंजाइम के लिए सत्य नहीं है? पहला है यह पॉली पैलिंड्रोमिक न्यूक्लियोटाइड क्रम को पहचानता है, दूसरा यह एंडोन्यूक्लिएज है, तीसरा यह विषाणुओं से पृथक किया जाता है, चौथा यह विभिन्न रज्जुकों को समान छलांग छोर पर काटता है। Correct option option number B, यह एक एंडोन्यूक्लिएज है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तो फ्रेंड्स ये जितने भी क्वेश्चन आप सभी को प्रोवाइड हो रहे हैं ये मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आई होप आप सभी ये क्वेश्चन को सॉल्व कर रहे होंगे, नहीं कर रहे होंगे तो भी आपके लिए क्या हुआ है कि आप इससे अगर एग्जाम में अगर ये क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं तो आपके लिए अच्छा है, क्योंकि इससे आपका पता चलेगा कि कितना आपने तैयारी किया है अभी तक, अभी तक, अभी आप आगे कितना आपको पढ़ना। नेक्स्ट है लक्ष्य स्थल डीएनए में वह क्षेत्र जो दोनों दिशाओं में समान पढ़े जाते इन्हें कहते हैं सलांग छोर, कुंद छोर, पेलिंड्रोम्स, इनमें से कोई नहीं। Correct option option number C. Next question है, निम्न में से कौन सा जीवाणु रिस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस का स्रोत नहीं है? Haemophilus, Escherichia coli, Agrobacterium tumefaciens. Next है Bacillus amyloliquefaciens. Correct option option number C Agrobacterium. Next question है, एशरिचिया कोलाई आर आई एंजाइम का स्रोत जीव है। Escherichia coli R Y thirteen, Escherichia coli R two forty five, Escherichia coli R one three, Escherichia coli. तो इसका करेक्ट ऑप्शन होगा option number A Escherichia coli R Y तेरह। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टूटे हुए डीएनए खंडों को जोड़ने के लिए कार्य करता है। अभी क्या था, काटने के लिए किस एंजाइम का प्रयोग करते हैं, अभी क्वेश्चन आया जोड़ने के लिए। तो एक क्वेश्चन आप जरूर याद कर लीजिएगा, भूलिएगा मत, जोड़ने के लिए लाइगेज, काटने के लिए, काटने के लिए एंडोन्यूक्लियस। तो इसका करेक्ट ऑप्शन क्या होगा, option number A DNA ligase. Next question है, प्लाज्मिड है क्या है? द्विसूत्री वृत्तीय आरएनए, अतिरिक्त गुणसूत्री डीएनए, एकल, एकल सूत्री डीएनए, इनमें से कोई नहीं। तो इसका करेक्ट ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर बी अतिरिक्त गुणसूत्री डीएनए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सर्वाधिक उपयोग किए जाने वाले वाहक हैं क्या? बैक्टीरियोफेज, हर्पिस विषाणु, पीवीआर 322, एडिनो विषाणु। Correct option option number C PVR 322। Next question है, आनुवंशिकी अभियांत्रिक को कहा जाता है क्या? कायिक संकरण, जीनी हेरफेर, प्रोटोप्लाज्मिक तकनीक, पुनर्योग डीएनए तकनीकी। Correct option option number D पुनर्योगज डीएनए तकनीकी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पुनर्योगज डीएनए तकनीकी में डीएनए खंडों का उनके आकार के अनुसार पृथक किस विधि द्वारा किया जाता है? जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस, अपकेंद्रण, क्रोमेटोग्राफी, इनमें से कोई नहीं। Correct option option number A gel electrophoresis के द्वारा पुनर्योग डीएनए तकनीक में डीएनए खंडों का उनके आकार के अनुसार पृथक किस पृथक्करण किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, समुद्री खरपतवार से निष्कर्षित एग्रोस का प्रयोग होता है ऊतक संवर्धन में, पीसीआर में, जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस में, स्पेक्ट्रोफोटोमेट्री में। Correct option option number C gel electrophoresis में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पुनर्योगज डीएनए तकनीक में पोषक के रूप में मुख्यतः उपयोगी है Haemophilus influenzae, Escherichia coli, Bacillus globigii, इनमें से कोई नहीं। Correct option option number B Escherichia coli. Next question है, एक जीव से दूसरे जीव में जीवाणुभोजी द्वारा डीएनए का स्थानांतरण कहलाता है। रूपांतरण, समयुग्मन, पारगमन, इनमें से कोई नहीं। Correct option option number C पारगमन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पॉलीमरेज श्रृंखला अभिक्रिया को किसने खोजा? कैरी मुलिश ने, जॉनसन ने, स्मिथ तथा नेथन्स ने या खुराना ने? Correct option option number A Kary Mullis ने पीसीआर की खोज की। कैरी मुलिश ने, कैरी मुलिश ने। Correct option option number A. ना लास्ट क्वेश्चन, शॉटगन विधि का प्रयोग होता है जीनी जीन पूंजीकरण के लिए, जीन संश्लेषण के लिए, जीन चिकित्सा के लिए, आनुवंशिकी नियंत्रण के लिए। इसका करेक्ट ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर ए जीन पूंजीकरण के लिए। तो फ्रेंड्स, आज के क्लास में ये मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बायोटेक्नोलॉजी से रिलेटेड। आई होप आप सभी को समझ में आया होगा। समझ में आया होगा तो ज़रूर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और जितना हो सके अपने फ्रेंड्स सर्कल में वीडियो का लिंक जरूर शेयर कीजिएगा। बाय बाय एवरीवन, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में नेक्स्ट प्रैक्टिस क्वेश्चन के साथ।